क्या आला कमान के इशारे पर ही Kangana Ranaut दे रही हैं एक के बाद एक विवादित बयान? क्या कंगना के कंधे पर रखकर BJP आला कमान बंदूक चला रहा है? और क्या कृषि कानून की वापसी की तैयारी कर रही है BJP? ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं जब एक बार फिर Kangana Ranaut ने विवादित बयान दे दिया कृषि कानून को लेकर। हालांकि बाद में BJP ने कंगना के बयान से खुद को किनारे कर लिया, पल्ला झाड़ लिया, लेकिन इसके बाद भी जो है BJP सवालों के घेरे में आ गई है और ये कहा जा रहा है कि जो भी कुछ हो रहा है वो आला कमान के इशारे पर ही हो रहा है। लेकिन अब ऐसा क्यों कहा जा रहा है, इसी पर हम अपनी स्पेशल रिपोर्ट में करेंगे बात। नमस्कार, मैं हूं अंशिता। तो चौबीस सितंबर को BJP सांसद Kangana Ranaut ने एक बार फिर बयान दे दिया और उनके बयान पर जो है विवाद खड़ा हो गया। क्या बोली कंगना, पहले वो बताते हैं। तो चौबीस सितंबर को हिमाचल के मंडी से सांसद Kangana Ranaut ने एक बार फिर विवादित बयान दे दिया और उनके बयान ने विवाद खड़ा कर दिया है। उन्होंने कहा कि तीनों विवादास्पद कृषि कानून को फिर से लागू करना चाहिए। कंगना का कहना था कि किसानों को खुद ये कानून लागू करने की मांग करनी चाहिए। कंगना ने यह भी कहा कि मुझे पता है कि वो ये बयान विवादास्पद हो सकता है, लेकिन तीन कृषि कानूनों को वापस लिया जाना चाहिए, किसानों को खुद इसकी मांग करनी चाहिए। इसके लिए कंगना ने तर्क भी दिया। उन्होंने कहा कि किसानों के लिए तीनों कानून फायदेमंद थे, लेकिन कुछ राज्यों में किसान संगठनों के विरोध के कारण सरकार ने उन्हें निरस्त कर दिया। उन्होंने आगे कहा कि किसान देश के विकास में ताकत का स्तंभ है। मैं उनसे अपील करना चाहती हूं कि वो अपने भले के लिए कानून को वापस लेने की मांग करें। और जैसा कि कंगना को ये पता था कि इस बयान पर विवाद होगा, बावजूद इसके उन्होंने ये बयान दिया और इसी को लेकर अब कहा जा रहा है कि ये सब कुछ BJP आलाकमान की एक सोची समझी रणनीति के तहत हुआ है। यानी BJP आलाकमान ने ही Kangana Ranaut को ऐसा बयान देने का आदेश दिया था और उसके तहत ही कंगना ने ये बयान दे दिया। अब ऐसा क्यों कहा जा रहा है, इसे ऐसे समझिए कि कंगना ने बयान दिया और उसके बाद BJP ने उससे अपना पल्ला झाड़ लिया। BJP ने आगे आकर कह दिया कि ये कंगना का निजी विचार है और ये पहली बार नहीं हुआ है, इससे पहले भी ऐसा हो चुका है। यानी BJP आला कमान अपने ही सांसद से पहले विवादित बयान दिलवाता है और फिर अपने दूसरे प्रवक्ता से या सांसद से या पार्टी के किसी और नेता से उस बयान से किनारा कर लेता है। यानी एक तरह से BJP आलाकमान अपना मैसेज, अपना संदेश तो पहुंचाता है, वहीं दूसरे पल जैसे ही उस पर विवाद शुरू होता है वो ये मैसेज देने की कोशिश करता है जनता को कि ये निजी विचार है, हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, हम आपके साथ खड़े हुए हैं। यानी अब इस एक मामले के आने के बाद से BJP आला कमान और BJP जो है सवालों में घिर गई है।
BJP पर जो है दोहरी राजनीति, दोहरी रणनीति के जो है अब आरोप लगने लगे हैं, क्योंकि ये पहली बार नहीं है, जैसा कि मैंने कहा, इससे पहले भी कंगना विवादित बयान देती रही हैं और उसके बाद इसी तरह से BJP आलाकमान कंगना के बयानों से खुद को अलग कर लेता है। इस तरह का बयान जो है आगे आकर दे देते हैं प्रवक्ता कि ये कंगना का अपना निजी विचार है, इसका पार्टी से कोई लेना देना नहीं है। तो अगर ऐसा है, कंगना को बार बार जब फटकार लगती है तो फिर कंगना दोबारा से ऐसे ही बयान क्यों देती हैं, ये सोचने वाली बात है। और यही एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया है, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले ही, ठीक एक महीने पहले पच्चीस अगस्त दो हज़ार चौबीस को भी कंगना ने एक विवादित बयान देकर विवाद खड़ा कर दिया था। उन्होंने उस बार भी किसान आंदोलन पर जो है सवाल उठाए थे, यानी उस बार भी निशाना किसान ही थे। उन्होंने कहा था कि किसान आंदोलन के जरिए भारत में बांग्लादेश जैसी स्थिति पैदा करने की तैयारी थी। उन्होंने कहा था जो बांग्लादेश में हुआ है वो यहाँ भारत होते हुए भी देर नहीं लगती अगर हमारा शीर्ष नेतृत्व सशक्त नहीं होता। यहाँ पर जो किसान आंदोलन हुए, दुष्कर्म की खबरें आई, किसानों की बड़ी लंबी प्लानिंग थी जैसे बांग्लादेश में हुआ। इस तरह के षड्यंत्र आपको क्या लगता है किसानों, चीन, अमेरिका, इस तरह की विदेशी शक्तियां यहां काम कर रही हैं। तो इस बयान ने भी खूब बवाल मचाया था, विपक्ष ने हमला किया था, किसान नाराज नजर आए थे कंगना के इस बयान से, बहुत ज्यादा बवाल मचा था। और इसके बाद BJP आलाकमान की तरफ से सफाई आ गई, उन्होंने कंगना के बयान से खुद को अलग कर दिया। BJP की तरफ से कहा गया कि ये पार्टी की राय नहीं है, पार्टी के नीतिगत विषयों पर बोलने के लिए Kangana Ranaut को ना तो अनुमति है और ना ही वो ये बयान देने के लिए अधिकृत हैं। BJP की तरफ से Kangana Ranaut को निर्देशित किया गया है कि वो इस तरह के कोई बयान भविष्य में ना दें। अब यहां पर BJP आलाकमान की तरफ से साफ साफ कहा गया था कि कंगना को इस तरह के लिए समझा दिया गया है कि आगे वो इस तरह का कोई भी विवादित बयान दे, ना दे, क्योंकि वो इसके लिए अधिकृत है ही नहीं। इसके बाद फिर से कंगना का एक बयान आ जाता है और वो भी किसानों को लेकर ही आ जाता है। तो ऐसे में सोचना तो बनता है ना कि आखिर ये ऐसा क्यों हो रहा है। क्या ये सब कुछ BJP के इशारे पर हो रहा है? क्या BJP आलाकमान जानबूझकर इस तरह के बयान कंगना से दिलवाता है और फिर उस पर क्या प्रतिक्रियाएं आएंगी इसको देखने की कोशिश करता है? यानी साफ तरह से कहा जाए तो जानकार इसको लेकर यही दावा कर रहे हैं कि BJP आलाकमान एक दोहरी रणनीति के तहत काम कर रहा है। यानी अब BJP की जो ये प्लानिंग है ये सभी को समझ में आने लगी है और इस सबको लेकर ही कांग्रेस अब BJP पर और Kangana Ranaut पर हमलावर हो गई है। BJP आलाकमान के इस पूरी रणनीति को लेकर मल्लिकार्जुन खड़गे, जो कि कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, उन्होंने भी निशाना साधा। उन्होंने लिखा कि सात सौ पचास किसानों की शहादत के बाद भी किसान विरोधी भाजपा और Modi सरकार को अपने घोर अपराध का एहसास नहीं हुआ। तीन काले कानून विरोधी कानूनों को फिर से लागू होने की बात कही जा रही है। कांग्रेस पार्टी इसका कड़ा विरोध करती है। किसानों के ऊपर गाड़ी चढ़ाने वाली Modi सरकार ने हमारे अन्नदाता के लिए कटीले तार, ड्रोन से आंसू गैस, कीले और बंदूकें सबका इस्तेमाल किया। ये भारत के बासठ करोड़ किसान कभी भूल नहीं पाएंगे।
इस बार हरियाणा समेत सभी चुनावी राज्यों से किसानों पर खुद प्रधानमंत्री द्वारा संसद में किसानों को आंदोलनजीवी और परजीवी की अपमानजनक टिप्पणी का करारा जवाब मिलेगा। Modi जी की बयानबाजी के चलते उनके मंत्रियों और सांसदों व दुष्प्रचार तंत्र को किसानों का अपमान करने की आदत हो गई है। दस सालों में Modi सरकार ने देश के अन्नदाताओं से किए गए अपने तीन वादे तोड़ दिए। पहला, दो हज़ार बाईस तक किसानों की आमदनी दोगुनी होगी। नंबर दो, स्वामीनाथन रिपोर्ट के मुताबिक इनपुट कॉस्ट प्लस पचास प्रतिशत msp लागू करना और नंबर तीन, msp को कानूनी दर्जा देना। किसान आंदोलन वापस लेते समय Modi जी ने सरकारी समिति की घोषणा की थी, वो आज भी ठंडे बस्ते में है। Modi सरकार msp की कानूनी गारंटी के खिलाफ है। शहीद किसानों के परिवारों को कोई राहत नहीं दी गई। संसद में Modi सरकार ने उनकी याद में दो मिनट का मौन रखना भी मुनासिब नहीं समझा और ऊपर से लगातार उनका चरित्र हनन जारी है। पूरा देश जान गया है कि भाजपा की रग रग में किसान विरोधी नफरती मानसिकता बसी हुई है। इसके अलावा संयुक्त किसान मोर्चा के नेता और क्रांतिकारी किसान यूनियन के प्रमुख दर्शन पाल का भी बयान आया। उन्होंने कहा, उनको खेतीबाड़ी के बारे में कोई जानकारी नहीं है, अगर उन्हें खेती की जानकारी होती तो वो ऐसे बयान कभी नहीं देती। Kangana Ranaut किसानों को भड़काने की कोशिश कर रही हैं, वो उलझलूल बयानबाजी कर रही हैं क्योंकि उनकी पिक्चर इमरजेंसी रिलीज होने वाली है। वो अपनी पिक्चर के प्रमोशन के लिए इस तरह के बयान दे रही हैं। फिल्म के प्रमोशन के लिए वो किसानों को निशाना बना रही हैं। BJP की सहयोगी पार्टी जे डी यू के नेता के सी त्यागी ने कहा कि Kangana Ranaut का बयान किसानों का अपमान है, BJP को कार्रवाई करनी चाहिए। ये तो प्रधानमंत्री के फैसले का भी अपमान है। हम भी इन कृषि कानूनों के खिलाफ थे, हम Kangana Ranaut के बयान का विरोध करते हैं। हालांकि इस सब के बाद, जैसा कि मैंने आपको बताया, BJP ने कंगना के बयान से पल्ला झाड़ लिया। BJP प्रवक्ता गौरव भाटिया ने बाकायदा एक वीडियो जारी करके क्या कुछ कहा, सुन लेते हैं।
तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर Kangana Ranaut जी, जो कि भाजपा की सांसद नेत्री हैं, उनका एक बयान तीन कृषि कानूनों को लेकर, जो कि पहले वापस लिए गए थे, चल रहा है। मैं बिल्कुल स्पष्टता से कहना चाहता हूं, ये बयान Kangana Ranaut जी का व्यक्तिगत बयान है एवं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ना Kangana Ranaut जी ऐसा कोई बयान देने के लिए अधिकृत हैं और ना ही उनका बयान जो पार्टी की सोच है तीन कृषि कानूनों को लेकर उसको दर्शाता है। इसलिए उस बयान का हम खंडन करते हैं।
इसके बाद चिराग पासवान का भी बयान आया। उन्होंने कहा, ये कंगना का पर्सनल स्टेटमेंट हो सकता है, ये उनकी सोच हो सकती है, पार्टी का कोई बयान नहीं है ऐसा। BJP या एन डी ए गठबंधन का इससे कोई लेना देना नहीं है।
यानी BJP ने Kangana Ranaut के बयान से पूरी तरह पल्ला झाड़ लिया और एन डी ए में सहयोगी दल एल जे पी आर के चिराग पासवान ने भी इसे कंगना का निजी विचार बता दिया। वहीं जब पार्टी आलाकमान की तरफ से इस तरह का बयान आया, उसके बाद कंगना ने खुद आकर सामने माफी मांगी और कहा कि मैं भी पार्टी के स्टैंड के साथ ही खड़ी हुई हूं। उन्होंने एक बाकायदा एक वीडियो जारी किया, सुन लेते हैं क्या कुछ कहा कंगना ने।
नमस्ते दोस्तों, पिछले बीते कुछ दिनों में मीडिया ने मुझसे फार्मर्स लॉ पे कुछ सवाल किए और मैंने ये सुझाव दिया कि किसानों को फार्मर्स लॉ वापस लाने का प्रधानमंत्री जी से निवेदन करना चाहिए। मेरी इस बात से बहुत सारे लोग निराश हैं और डिसअपॉइंटेड हैं। जब फार्मर्स लॉ प्रपोज हुए थे तो हम बहुत सारे लोगों ने जो है उनका समर्थन किया था, लेकिन बड़ी ही संवेदनशीलता से और सहानुभूति से हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने वो लॉज जो थे वापस ले लिए थे। और ये हम सब कार्यकर्ताओं का कर्तव्य बनता है कि हम उनके शब्दों की गरिमा रखें। मुझे ये बात भी ध्यान रखनी होगी कि मैं अब एक कलाकार नहीं, भारतीय जनता पार्टी की कार्यकर्ता हूँ और मेरे ओपिनियंस अपने नहीं होने चाहिए, वो पार्टी का स्टैंड होना चाहिए। तो अगर मैंने अपने शब्दों से और अपनी सोच से किसी को डिसअपॉइंट किया है, मुझे खेद रहेगा। I take my words back. Thank you.
यानी साफ है कि जिस तरह से पहले कंगना से जो है BJP बयान दिलवाती है और उसके बाद खुद को उसके बयानों से अलग कर लेती है, तो इस तरह की जो ये दोहरी रणनीति, जो ये दोहरी राजनीति BJP की तरफ से हो रही है, इसे अब जनता भी समझ रही है और इसको लेकर अब तमाम विपक्षी दल BJP के खिलाफ मोर्चा खोल रहे हैं। तो इस रिपोर्ट को लेकर आपका क्या कहना है, मुझे कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए dblive. नमस्कार।